असलाम लेकुम एवरिवन आप सब केते हूँ उम्मिद आप सब अच्छे होंगी और आप सब की दुआउं से मैं भी अच्छी हूँ और मैंने तो कल अपना व्लॉग शेयर किया था मैं राम नदर आ चुकी हूँ अपने हजबन के साथ और मैंने आपको कहा था कि मैं सेल्फि और मैंने अपना व्लॉग सुभा से स्टार्ट नहीं किया था और मेरी रूम भी बहुत ज़्यादा गंदगी फैली हूई है इसे भी समेटना बाकी है मुझी अब मैं अपनी रूम क्लीन करने वाली हूँ रूम क्लीन करने के बाद ये ओपन करके दिखाती हूँ बहुत ज़्यादा गंदगी फैली हूई है और अभी टाइम बज रहे हैं साड़े चार और मैंने अपना काम स्टार्ट कर दिया है ये देखिए वैसे मैं अपनी ब्लांकेट सुभा ही फोल्ट कर देती हूँ मेरे हजबन आये थे तो थोड़ी दिर सो गए थी वो तो इसलिए ये खुली पड़ी है बहुत ज़्यादा काम है यहां पर देखिए मेरी कबर्ट की हालत तो बहुत ज़्यादा खराब है आज रूम क्लीन करके कबर्ट को कल सेट कर दूँगी ये देखिए हमेशा की तरह म मैं यहां पर बेबी वाइप्स यूज़ करती हूँ डर्ट क्लीन करने के लिए और मैंने मास्क भी पहन लिया है मैं कोशिश करती हूँ कि मैं डैली व्लॉक्स डालो लेकिन यहां पर जॉइन्ट फैमिली होने की वज़ह से मुझे कमफ़र्टेबल फील नहीं होता इन्शा वैसे मैं यहां पर रूम क्लीन कर लेती हूँ लेकिन उपर वगेरा कुछ साफ करना हो तो मेरे हस्बेंट ही करते हैं नीचे थोड़ा सा डर्ट क्लीन करना हो तो सामने से मैं ही कर लेती हूँ अगर room उपर से clean करना हो तो मेरे husband ही पूरी तरीके से clean कर देते हैं अगर मैं आना चाहूं मास्क डाल कर तो भी मुझे नहीं आने देते हैं माशालला से मेरे husband बहुत मुझे समझते हैं देखिए मैं यहाँ पर मेरा dressing table भी अच्छी तरह से clean कर रही हूं यह extra shine liquid है यह glasses को clean करता है यह देखिए मैं इसी तरह से डाल कर अच्छी तरह से clean कर दूँगी मैंने dirt clean कर लिया है अब यहाँ पर tomato की चटनी बना रही हूं शाम के लिए यह देखिए और इधर दूसरी side आटा गुन रही हूं रोटिया बनाने के लिए आप सब में देखिए लिया होगा मैंने dirt clean कर रही थी और वो dirt clean करने का सब काम खतम हो चुका है और इसके बाद मैं unboxing करने वाली थी डिनर का भी time हो रहा था इसलिए मैंने डिनर भी prepare कर दिया आप ही ने देखिए लिया होगा तो अब मैं करूंगी unboxing अब करीबन 8 बच रहे हैं तो अब मेरे सारे काम खतम हो गए हैं आप रोती बनाना बाकी है लेकिन अब सब से पहले मैं इसके unboxing करती है केसा आएगा पता नहीं अच्छा गया तो मुझे बहुत अज़ा खुशी होगी देखिए कुछ इस तरह से हैं और अब मैं इस ओपन करूंगी मुझे इसकी बहुत ज़ादा जरूरत थी और इसमें इस तरह से एक छोटी सी बुसके जैसा है और कार्ड भी है देखिए छोटी साइब और इसको साइड में रग रग देखिए एक वाइड भी है इसमें मैं भी फर्स टाइम यूज कर रही हूं थे इस तरह का डिजाइन था मेरे पास नहीं था पहली बार मंगवाया है मैंने देखिए अच्छा है न आ यहां पर लाइट भी आती है यहां पर और शायद इस चार्जर वाइड है चार्ज करने के लिए यह आप देख सकते हो लाइट के पीचे एक बटन दिया हुआ है और इसको आन आफ करने से लाइट आन हो जाता है और यह देखिए ब्राइटनेस भी इसे कम या जादा कर सकते हैं इसमें मुबाइल आपको किस तरह से लगाना है आप इसी तरह से टर्न कर सकते हैं यह देखिए कितनी अच्छी तरह से टर्न हो रहा है बहुत कि अच्छा है और साथ में ट्राइपोड भी है इसमें देखिए इस तरह से बहुत अच्छा है बना रहे हैं तो आराम से मोबाईल इसमें लगा कर आप यूज कर सकते हैं और उसके बाद आप इस तरह से कलोज कर दीजिए और आप इस तरह से केसे भी बेंड कर सकते हैं देखिए और आपको यहां पर फोन लगाना पड़ता है इस तरह से ओपन करके फिर यहां से आपका फोन जितना बढ़ा है आप अराम से लगा सकते हैं जो तो बहुत ज़ादा पसंद आया है एक बार ट्राइ करके देखती हूं यह ब्लूटूथ कनेक्टेड है अगर आपको यह पसंद आया तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और यह ट्राइवल फ्रेंड़ी है आपकर ही फिर भी ले जा सकते हैं मुझे तो सलफी लेने के लिए स्टिक की जरूरत पड़ती है तो मैं बहुत जादा खुश हूँ यह मंगवाने के बाद मुझे बहुत ह अच्छा लगाए पॉड़क्त ऐसे आज मेरी रोम बहुत जादा गंदेगी थी तो मैंने थोड़ा सा क्मीन किया है अभी भी बाकी है थोड़ा लेकिन मैं आज ठक गई हूँ और नहीं कर पाऊंगी कल कर लोगी और इंशाला मैं कल जो करूँगी आपके साथ शेर मेरे हस्बेन का वेट कर रही हूँ वो शायद 9 बज़े तक आ जाएंगी और उनके आने के बाद मैं गरम गरम रोटी बना के टमैटो की चटनी के साथ सर्फ कर दूए बहुत ही जबदस लगता है कॉम्बिनेशन टमैटो की चटनी और रोटी और मेरे हबी को बहुत ही ज़ अब करीबन साड़े 9 बज़ रहे हैं मुझे भी बहुत ज़ादा भूक लग रही है मैं जा रही हूँ खाने के लिए ये देखिए खाने के बाद मैं ओपर टेरेस पर आई हूँ थोड़ी दिर वाक करने के लिए अज सुभा से यहाँ पर बारिश पड़ रही थी लेकिन अ आपको जादा बोर तो नहीं किया नाज आज का व्लॉग मैं यही पर खतम करती हूँ प्लीज आप सब दुआओं में याद रखिएगा मिलती हो नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू सो माच अलाफेज